आज मैं आपको तीन ऐसे तरीके बताने वाला हूँ ऑडियो रिकॉर्डिंग के, जिसमें पहला तरीका है कि किस तरीके से बॉलीवुड हॉलीवुड की मूवीज़ में ऑडियो रिकॉर्ड होती है। दूसरा तरीका है कि कैसे बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं जो हर्ष बेनीवाल, ashish chanchlani, अमित भड़ाना, ये अपनी ऑडियोज़ को रिकॉर्ड करते हैं। और तीसरा तरीका है कि अगर आपके पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है कैमरा गियर्स पे इन्वेस्ट करने के लिए, तो आप किस तरीके से बिल्कुल ज़ीरो बजट में अपनी वीडियोज़ के लिए ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं इस वीडियो में। हे गाइस, मेरा नाम kamalpreet Singh है। मैं पिछले पाँच सालों से प्रोफेशनली फोटोग्राफी और फिल्म मेकिंग कर रहा हूँ और आज की वीडियो में जैसा मैंने बताया मैं ऑडियो रिकॉर्डिंग के ऊपर बात करने वाला हूँ। सबसे पहला जो तरीका है किस तरीके से प्रोफेशनली मूवीज़ और Hollywood T V shows, web series में ऑडियो रिकॉर्डिंग होती है, वो है आपका पोल माइक, यानी कि बूम माइक भी उसको कहते हैं। एक लंबी सी पाइप टाइप के माइक होते हैं या फिर कुछ छोटे से डिवाइस होते हैं ऑडियो रिकॉर्डिंग के वायरलेस। अब उसको बूम माइक पे किस तरीके से हम लपेटते हैं, मतलब कि एक पाइप होती है बेसिकली जिसके एक एंड पे हम माइक लगा देते हैं ऊपर की तरफ, और उसमें जो वायर कनेक्ट होती है वो आगे लंबी खींच के काफ़ी ज़्यादा हमारे ऑडियो रिकॉर्डिंग जो डिवाइसेस होते हैं उनमें जाकर रिकॉर्ड होती है। उनको फिर एडिटिंग में एक साथ वीडियो के साथ प्ले किया जाता है। ऑलमोस्ट सारी बॉलीवुड हॉलीवुड की मूवीज़ में बूम माइक यूज़ किए जाते हैं। इसका रीज़न ये है कि अगर तो आपके सीन में पाँच या छः कैरेक्टर्स हैं तो आपको अलग अलग जगह पे वायरलेस माइक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप एक बूम माइक जो होगा आपका उन सब के बीच में होगा और जिस भी इंसान का डायलॉग होगा वो बूम माइक ऑपरेटर उस इंसान के पास जा सकता है। अब बूम माइक के फंक्शन काफ़ी सारे होते हैं कि आप चाहो तो बिल्कुल बैकग्राउंड नॉइज़ ख़त्म कर सकते हो, क्योंकि एक्सपेंसिव माइक्स हैं तो उनमें वो तरीके के ऑप्शंस होते हैं। लेकिन आप चाहो तो बिल्कुल बेसिक माइक जो होते हैं आपके बोया के जो सात सौ आठ सौ रुपये के आते हैं, आप उसको किसी पोल पे लपेट के आप वो भी यूज़ कर सकते हो एक बूम माइक की तरह अपनी वीडियोज़ के लिए, अगर आपके पास क्रू है जो बूम माइक ऑपरेट कर सके तो। ये तरीका भी काफ़ी अच्छी ऑडियो रिकॉर्ड करके दे सकता है आपको आपकी वीडियोस के लिए, अगर आप कॉमेडी वीडियोस या शॉर्ट फिल्म्स वगैरह बनाना चाहते हैं यूट्यूब के लिए। बूम माइक जो होते हैं काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल्स होते हैं और काफ़ी एक्सपेंसिव भी हो जाते हैं। इसमें एक प्रॉब्लम ये भी है कि अगर आप कॉमेडी वीडियोस वगैरह या फिर यूट्यूब वीडियोस आप बनाना चाहते हो अपने लिए, तो उसमें बूम माइक के साथ साथ आपको एक बंदा भी चाहिए होगा जो माइक को ऑपरेट कर सके। अब बेसिकली बूम माइक का काम ये होता है कि आपका जैसे ये जो फ्रेम है इससे ऊपर एक आपका माइक होगा जिसकी मदद से आप अपनी ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे होंगे और वो फ्रेम में नहीं आएगा। उसमें क्वालिटी हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, लेकिन वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाता है और ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली नहीं है। मतलब कि अगर आपकी टीम में एक दो ही बंदे हैं तो आप अच्छे से यूज़ नहीं कर पाओगे इस तरीके की चीज़ों को। तो उसी वजह से वायरलेस माइक्स जो है हमारे मोस्टली यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं। बूम माइक का एक और पर्पस ये भी होता है कि आप सीन के अंदर ही अपने ऑडियो को अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। अगर आप कोई सीन दिखाना चाहते हो जिसमें पाँच छः बंदे हैं, सभी बोल रहे हैं, लेकिन एक आदमी है जिसकी आवाज़ ज़्यादा करनी है आपको, तो आपका जो बूम माइक ऑपरेटर है वो उस आदमी के सर के पास ऊपर की तरफ मतलब अपना बूम माइक लेके जा सकता है। दूसरा तरीका है जो हमारे यूट्यूबर्स यूज़ करते हैं बड़े बड़े, वो है हमारा वायरलेस माइक।
अब वायरलेस माइक कौन सा अच्छा है कौन सा बेकार है, इसके ऊपर मैंने अलग से एक वीडियो बना रखी है, आप वो जाके देख सकते हैं। कौन सा माइक कितने बजट की रेंज में है वो सारा आपको उस वीडियो में देखने को मिल जाएगा। लेकिन वायरलेस माइक सबसे अच्छा यूट्यूब वीडियोस के लिए इसलिए है कि आपके पास ज़्यादातर एक या दो कैरेक्टर्स होते हैं जिनके डायलॉग्स आपको रिकॉर्ड करने हैं। वहाँ पे आप कैमरा आप कितनी भी डिस्टेंस पे ले जा सकते हो और वहाँ पे आपका वायरलेस माइक ऑडियो रिकॉर्ड करके डायरेक्ट कैमरा में ही सिंक कर देता है, जिसकी मदद से आपको एडिटिंग में ईजी हो जाता है। लेकिन एक डाउन साइड ये भी है कि वायरलेस माइक जो हैं वो थोड़े से एक्सपेंसिव होते हैं, स्पेशली अगर आप यूट्यूब वीडियोस अभी शुरू ही करना चाह रहे हो। पंद्रह से बीस हज़ार की रेंज में स्टार्टिंग होती है, फिर आगे चालीस पचास हज़ार तक भी चले जाते हैं वायरलेस माइक। तो अगर तो आप शुरू कर रहे हो तो आपके लिए सबसे फ्रेंडली और सबसे बजट में क्या काम रहेगा, आप या तो इस तरीके से भी ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, जैसे कि आपका फ़ोन है, ये भी अगर आपने राउंड टू हेल की स्टार्टिंग की वीडियोस देखी होंगी तो उसमें भी वो फ़ोन से ऑडियो रिकॉर्डिंग अलग से करते थे। इसमें बस आपको एडिटिंग में जो है आपके कैमरा की जो इनबिल्ट वॉइस होती है उसके साथ इसको सिंक करना पड़ेगा, फिर अपनी कैमरा की ऑडियो को आप डिलीट कर सकते हैं। उससे आपके जो फ़ोन की ऑडियो है वो काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी एज़ कम्पेयर टू आपके कैमरा का इनबिल्ट माइक की। अब आपकी यूट्यूब वीडियोस में अगर आप फ़ोन से रिकॉर्डिंग कर रहे हो कुछ इस तरीके से, तो आप या तो फ़ोन में एक माइक लगा सकते हो जैसे शॉटगन माइक है, या फिर आप इस माइक को अगर आप व्लॉगिंग कर रहे हो तो अपने कैमरा के ऊपर भी डायरेक्ट लगा सकते हो। ये सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में बता रखी है, वो सारी चीज़ें देख सकते हो। लेकिन अगर आप कॉमेडी वीडियोस बनाना चाहते हो लेकिन आप चाहते हो कि आपके हाथ में फ़ोन दिखाई ना दे, तो उसके लिए आप अपने ईयरफोन्स जो हैं वो यूज़ कर सकते हो। इसमें बेसिकली आपको अपने फ़ोन की ऑडियो रिकॉर्डिंग ऑन करनी है अपनी लीड लगा के, और आपकी जो लीड है उसको आप अपने कॉलर के पास फिट कर सकते हैं। अगर तो आप कॉलर माइक या फिर शॉटगन माइक किसी भी तरीके का माइक नहीं लेना चाहते तो आप अपने ईयरफोन का जो माइक है उससे भी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं।
अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो है हमारे इनबिल्ट कैमरा की आवाज़ और थ्री टू वन स्विच।
और अब जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो है हमारे ईयरफोन्स के माइक की आवाज़। ईयरफोन ज़्यादातर सभी के पास होते हैं जिनमें एक माइक होता है, अगर नहीं है तो आप ईयरफोन्स ले सकते हैं, सौ डेढ़ सौ रुपये की आएगी। इसकी आवाज़ एकदम प्रोफेशनल तो नहीं होती, लेकिन आपके इनबिल्ट कैमरा से ज़्यादा बेटर ऑडियो आपको इसमें सुनने को मिल जाएगी। आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी पड़ेगी कि आपका माइक जितना आपके पास होगा उतनी ही अच्छी ऑडियो क्लियर आपको सुनाई देगी। लेकिन ऐसा भी नहीं कि आपको माइक मुंह के पास रखना है, मतलब कैमरा के जो इनबिल्ट माइक होते हैं वो बहुत ज़्यादा ख़राब होते हैं, तो उसकी जगह या तो अगर आप बूम माइक यूज़ करना चाहते हैं प्रोफेशनल ऑडियोज़ के लिए तो आप अपने सस्ते वाले माइक को लपेट के एक डंडी के ऊपर भी आप वहाँ से कर सकते हैं, वो काफ़ी अच्छा तरीका है। लेकिन उसके लिए थोड़ी सी प्रैक्टिस आपको चाहिए होगी कि माइक आपके फ्रेम में ना दिखाई दे, जिसकी मदद से मतलब थोड़ा ईजी हो जाएगा, थोड़ा प्रोफेशनल भी लगेगा और ऑडियो भी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी, वो भी एकदम बजट में। सो गाइज I hope आपको ये वीडियो समझ आई हो, पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी तरीके की और सारी वीडियोस देखने के लिए। इसी के साथ हम मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।